सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृतकक्षायां सर्वेषां स्वागतमस्ति। प्रियछात्राः, अद्य वयं नवमकक्षायाः संस्कृतविषयं पठामः। अद्य वयं द्वितीयः पाठः न त्यक्तव्यः अभ्यासः इति पाठस्य अध्ययनं कुर्मः। बच्चों, आज हम जिस पाठ को पढ़ने जा रहे हैं उस पाठ का नाम है न त्यक्तव्यः अभ्यासः। न त्यक्तव्यः अभ्यासः। पाठ को पढ़ने से पहले इस पाठ के विषय में मैं थोड़ी सी जानकारी आपको देना चाहूँगा। एक छोटी सी कहानी है। इस कहानी में एक किसान अपना कृषि कार्य को नहीं छोड़ना चाहता है। उस गांव की परिस्थिति ऐसी थी कि वहाँ वर्षा नहीं होने वाली थी तीन सालों तक, और गांव के सारे लोग गांव को छोड़कर दूसरे जगहों पे अपने जीवन निर्वाह करने के लिए चले गए थे। एक किसान गांव में रुका हुआ था और प्रतिदिवस की भांति वो अपने खेत में हल चलाता था। आसमान में बादल घूम रहे थे, वो देखे और देख करके उस किसान के पास आकर के पूछे कि हे किसान, आपको पता है ना कि इस गांव में तीन साल तक वर्षा नहीं होगी, फिर आप क्यों व्यर्थ में ही अपने खेतों को जोत रहे हैं, खेतों में हल चला रहे हैं? किसान कहता है कि मैं यदि ये हल चलाना छोड़ दूंगा तो तीन साल बाद जब वर्षा होगी तो मैं हल चलाना ही भूल जाऊंगा, फिर मैं कैसे खेती करूंगा। उसके इस बात से प्रभावित होकर मेघ सभी बादलों को, बादलों का आह्वान करते हैं, बुलाते हैं और कहते हैं कि आप भी वर-, वर्षा कीजिए, नहीं तो तीन साल तक हम बरसेंगे नहीं तो हम भी बरसना भूल जाएंगे। तो एक छोटी सी कहानी है जो हमें ये शिक्षा दे रही है कि व्यक्ति को अपना अभ्यास कभी नहीं छोड़ना चाहिए। तो चलो बच्चों, हम इस पाठ को पढ़ते हैं।
द्वितीयः पाठः न त्यक्तव्यः अभ्यासः।
कस्मिंश्चित् ग्रामे बहुकालपर्यन्तम् अनावृष्टिः आसीत्। भूमिः शुष्का जाता, पानजलस्य अपि अभावः जातः। तदा जनाः दैवज्ञस्य समीपं गत्वा विचारितवन्तः। दैवज्ञः ग्रहगतिं परिशील्य उक्तवान्, न केवलम् अस्मिन् वर्षे अपि तु आगामि वर्षत्रयपर्यन्तमत्र वृष्टिः न भविष्यति इति। तत् श्रुत्वा ग्रामवासिनः सर्वे जीवनार्थं यत्र कुत्रापि गतवन्तः। स ग्रामः एव निर्जनः जातः। परन्तु तस्मिन्नपि काले तस्य ग्रामस्य एकः कृषकः तत्र स्थितवान्। जलाभावेपि सः प्रतिदिनं स्वशुष्कक्षेत्रं कर्षन्नासीत्। एकदा आकाशे एकः मेघः सञ्चरन्नासीत्। सः कृषकं दृष्ट्वा आश्चर्यचकितः सन् तम् अपृच्छत्, हे कृषक, अत्र त्रिवर्षपर्यन्तं वृष्टिः न भविष्यति इति किं भवता न श्रुतम्? तत्कारणेनैव सर्वे जनाः ग्रामं परित्यज्य यत्र कुत्रापि गताः। तथापि भवान् किमर्थम् इदं शुष्कं क्षेत्रं वृथा कर्षति इति।
तो चलिए बच्चों, अब हम पाठ पढ़ना प्रारंभ करते हैं। न त्यक्तव्यः अभ्यासः। न अर्थात नहीं, त्यक्तव्यः छोड़ना चाहिए, अभ्यासः अभ्यास को, अभ्यास को नहीं छोड़ना चाहिए। कस्मिंश्चित् ग्रामे बहुकाल पर्यन्तम अनावृष्टिः आसीत्। कस्मिंश्चित् अर्थात किसी, ग्रामे गांव में, किसी गांव में, यहाँ ग्रामे ग्राम शब्द की सप्तमी विभक्ति एक वचन है। किसी गांव में बहुकाल पर्यंतम बहुत समय से, बहुत समय से, बहु मतलब बहुत, काल मतलब समय, पर्यंतम से, बहुत समय से, अनावृष्टि ही, अनावृष्टि ही अर्थात वृष्टि, वृष्टि मतलब बरसात, इसका विपरीत है, विलोम शब्द है अनावृष्टि, न वृष्टि अनावृष्टि अर्थात बारिश का अभाव, वर्षा का ना होना, आसीत था।
किसी गाँव में बहुत समय से वर्षा का अभाव था। भूमि ही शुष्का जाता, भूमि ही ज़मीन, शुष्का शुष्का मतलब सूखा, जाता हो गई थी। तब भूमि सूख गई थी। बारिश होने से भूमि में नमी आती है और बारिश न होने से भूमि सूख जाती है। तो भूमि सूख गई थी। पान जलस्य अपि अभावः जातः। पान जलस्य, पान जल अर्थात पीने का पानी का भी, पीने का पानी का भी अभावः, अभाव, कमी जातः हो गया था। अर्थात इतना अकाल पड़ गया था, इतना सूखा पड़ गया था कि पीने का भी पानी नहीं था उस गाँव में। पान जलस्य अपि अभावः जातः। पान जलस्य अर्थात पीने का पानी, पीने का पानी का भी, अपि माने भी, अभावः अभाव, कमी जातः हो गया था। अर्थात इतना सूखा पड़ गया था उस गाँव में कि पीने का पानी भी उपलब्ध नहीं था। तदा जनाः दैवस्य समीपं गत्वा विचारितवन्तः। तदा, तदा मतलब तब, ये एक अव्यय पद है। तदा तब, जनाः लोग, गाँव के सभी लोग, बहुवचन है, जन शब्द है, जनः जनौ जनाः, प्रथमा विभक्ति बहुवचन का शब्द है, अर्थात बहुत सारे लोग, बहुत से लोग। दैवज्ञस्य, दैवज्ञ कहते हैं ज्योतिषी को, दैव को जानने वाला। तो दैवज्ञस्य, दैवज्ञ के पास, ज्योतिषी के पास, समीपम मतलब पास, गत्वा जाकर, यहाँ गम धातु में त्वा प्रत्यय है, गत्वा जाकर, है ना। इसी प्रकार पठित्वा पढ़कर, ऐसे शब्द बनते हैं। तो गत्वा जाकर, विचारितवन्तः विचार किए, अपने बात को रखे, ज्योतिषी के साथ मिलकर के चर्चा किए। क्या चर्चा किए? दैवज्ञ ग्रह गतिम परिशील्य। दैवज्ञ ज्योतिषी ग्रह गतिम परिशील्य, जो ज्योतिषी होते हैं ना, वो ग्रहों की गति को देख करके एक निष्कर्ष पर पहुँचते हैं।
तो वैसे ही वो ज्योतिषी जो है, वो ग्रहों की गति को, है ना, ग्रह गतिम, ग्रहों की गति को परिशील्य परिशील्य, अर्थात भली भांति देखकर, ये परिशील्य शब्द परिउपसर्ग पूर्वक शी धातु में ल्यप प्रत्यय है, परिशील्य, अर्थात भरी भली भांति देख करके उक्तवान बोले। कौन बोले? ज्योतिषी बोले। क्या बोले? वो हम देखते हैं। न केवलम अस्मिन् वर्षे अपितु आगामी वर्षत्रय पर्यंतमत्र वृष्टि न भविष्यति इति। ज्योतिषी कहते हैं, न केवलम अस्मिन् वर्षे, न केवल इस वर्ष, अस्मिन् वर्षे इस वर्ष, न केवलम अस्मिन् वर्षे, न केवल इस वर्ष में, अपितु किंतु आगामी वर्ष त्रयम, आगामी वर्ष त्रय पर्यंतम, आगामी वर्ष त्रय पर्यंतम, अर्थात आगामी आने वाले वर्ष वर्ष त्रयम, आने वाले तीन साल तक, पर्यंत मतलब तक, आने वाले तीन साल तक, अत्र, अत्र माने यहां, इस गांव में, वृष्टि ही वर्षा न भविष्यति, नहीं होगी। तो ज्योतिषी ने ग्रह गति को देख करके एक निष्कर्ष निकाला और लोगों को बताया कि न केवल इस वर्ष अपितु आने वाले तीन वर्षों तक इस गांव में वर्षा नहीं होगी, ऐसा ज्योतिषी ने बताया। तत्श्रुत्वा ग्रामवासिनः सर्वे जीवनार्थम यत्र कुत्रापि गतवन्तः। तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, श्रुत्वा, श्रुत्वा अभी जैसे गत्वा का बताया था ना, वैसे ही श्रु धातु में कत्वा प्रत्यय, श्रु धातु में त्वा प्रत्यय, श्रुत्वा सुनकर, ग्रामवासिनः गांव के लोग, गांव में निवास करने वाले सभी लोग, सर्वे अर्थात सभी, जीवनार्थम जीवन जीने के लिए, जीवन निर्वाह करने के लिए, यत्र कुत्रापि गतवन्तः, यत्र कुत्रापि, यत्र माने जहां, कुत्र माने कहां, अपि माने भी, ये तीनों शब्द अव्यय हैं, यत्र, कुत्र और अपि। तो यत्र कुत्रापि, जहां कहां, जहां उनको लगा कि हमारा जीवन यहां चल सकता है, वहां के लिए वो चले गए। गतवन्तः चले गए, ये बहुवचन का शब्द है, गतवान, गतवन्तौ, गतवन्तः, है ना, चले गए। स ग्रामः एव निर्जनः जातः, स ग्रामः एव निर्जनः जातः, वह गांव ही, एव माने ही, निर्जनः, निर्गतः यस्मात् जनः, सारे लोग निकल गए उस गांव से, सारे लोगों के निकल जाने से निर्जन हो गया, जन रहित हो गया, अर्थात मनुष्यों का अभाव हो गया, निर्जन, सुनसान जिसे हम कहते हैं, सुनसान हो गया। परंतु तस्मिन्नपि काले तस्य ग्रामस्य एकः कृषकः तत्र स्थितवान्। परंतु, परंतु तस्मिन्नपि काले, तस्मिन उस, तस्मिन उस काले समय में, अपि भी, अर्थात उस विषम समय में भी। किस विषम समय में? जब ज्योतिषी ने बता दिया था कि आने वाले तीन साल तक इस गांव में वर्षा नहीं होगी, तो वो गांव के लिए विषम परिस्थिति थी ना, तो उस विषम परिस्थिति में भी तस्य ग्रामस्य, उस गांव के, तस्य ग्रामस्य उस गांव के, एकः कृषकः, एक किसान, कृषकः मतलब किसान, एक किसान तत्र वहां उसी गांव में स्थितवान रुक गया था। एक किसान उसी गांव में रुक गया था। दैवज्ञः ग्रह गतिम परिशील्य, दैवज्ञः ज्योतिषी, ग्रह गतिम परिशील्य, जो ज्योतिषी होते हैं ना, वो ग्रहों की गति को देख करके एक निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। तो वैसे ही वो ज्योतिषी जो है वो ग्रहों की गति को, है ना, ग्रह गतिम, ग्रहों की गति को परिशील्य, परिशील्य अर्थात भली भांति देखकर, ये परिशील्य शब्द परिउपसर्ग पूर्वक शी धातु में ल्यप प्रत्यय है, परिशील्य अर्थात भरी भली भांति देख करके उक्तवान बोले। कौन बोले? ज्योतिषी बोले। क्या बोले वो हम देखते हैं। न केवलम अस्मिन् वर्षे अपितु आगामी वर्षत्रय पर्यन्तमत्र वृष्टि न भविष्यति इति। ज्योतिषी कहते हैं न केवलम अस्मिन् वर्षे, न केवल इस वर्ष, अस्मिन् वर्षे इस वर्ष, न केवलम अस्मिन् वर्षे, न केवल इस वर्ष में, अपितु किंतु आगामी वर्ष त्रयम, आगामी वर्ष त्रय पर्यंतम, आगामी वर्ष त्रय पर्यंतम अर्थात आगामी आने वाले वर्ष, वर्ष त्रयम आने वाले तीन साल तक, पर्यंत मतलब तक, आने वाले तीन साल तक, अत्र, अत्र माने यहां, इस गांव में, वृष्टि ही वर्षा न भविष्यति नहीं होगी। तो ज्योतिषी ने ग्रह गति को देख करके एक निष्कर्ष निकाला और लोगों को बताया कि न केवल इस वर्ष अपितु आने वाले तीन वर्षों तक इस गांव में वर्षा नहीं होगी, ऐसा ज्योतिषी ने बताया। तत्श्रुत्वा ग्रामवासिनः सर्वे जीवनार्थम यत्र कुत्रापि गतवन्तः। तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, तत्श्रुत्वा उसको सुनकर, श्रुत्वा, श्रुत्वा अभी जैसे गत्वा का बताया था ना, वैसे ही श्रु धातु में कत्वा प्रत्यय, श्रु धातु में त्वा प्रत्यय, श्रुत्वा सुनकर, ग्रामवासिनः गांव के लोग, गांव में निवास करने वाले सभी लोग, सर्वे अर्थात सभी, जीवनार्थम जीवन जीने के लिए, जीवन निर्वाह करने के लिए, यत्र कुत्रापि गतवन्तः, यत्र कुत्रापि, यत्र माने जहां, कुत्र माने कहां, अपि माने भी, ये तीनों शब्द अव्यय हैं, यत्र, कुत्र और अपि। तो यत्र कुत्रापि, जहां कहां, जहां उनको लगा कि हमारा जीवन यहां चल सकता है, वहां के लिए वो चले गए। गतवन्तः चले गए, ये बहुवचन का शब्द है, गतवान, गतवन्तौ, गतवन्तः, है ना, चले गए। स ग्रामः एव निर्जनः जातः, स ग्रामः एव निर्जनः जातः, वह गांव ही, एव माने ही, निर्जनः, निर्गतः यस्मात् जनः, सारे लोग निकल गए उस गांव से, सारे लोगों के निकल जाने से निर्जन हो गया, जन रहित हो गया, अर्थात मनुष्यों का अभाव हो गया, निर्जन, सुनसान जिसे हम कहते हैं, सुनसान हो गया। परंतु तस्मिन्नपि काले तस्य ग्रामस्य एकः कृषकः तत्र स्थितवान्। परंतु परंतु तस्मिन्नपि काले, तस्मिन उस, तस्मिन उस काले समय में, अपि भी, अर्थात उस विषम समय में भी। किस विषम समय में? जब ज्योतिषी ने बता दिया था कि आने वाले तीन साल तक इस गांव में वर्षा नहीं होगी, तो वो गांव के लिए विषम परिस्थिति थी ना, तो उस विषम परिस्थिति में भी तस्य ग्रामस्य, उस गांव के, तस्य ग्रामस्य उस गांव के, एकः कृषकः, एक किसान, कृषकः मतलब किसान, एक किसान तत्र वहां उसी गांव में स्थितवान, रुक गया था। एक किसान उसी गांव में रुक गया था। जलाभावे पी, ये इसमें तीन शब्द हैं, जल अभावे अपि, है ना, तो जल अभावे, जल के अभाव में भी, है ना, जल के अभाव में भी। जब देखिए वर्षा से ही हमारा वर्षा होती है तो हमारे गांव के तालाब, नदी, नाले ये सब भरते हैं, पानी से भर जाते हैं, और उन्हीं भरे हुए पानी से हमारा जीवन निर्वाह होता है, कृषि कार्य होता है, दैनिक जीवन की सारी उपयोगी कार्य उसी से होते हैं। और उस गाँव में हमने जैसा भी पढ़ा कि पीने का पानी का भी अभाव था, फिर भी एक किसान अपने उस गाँव में रुक गया था। जल के अभाव में भी उस गाँव में वो रुका था। न केवल रुका था, अपितु वो क्या कर रहा था? सह प्रतिदिनम। सह मतलब वह वह किसान प्रतिदिनम, प्रत्येक दिन, रोज स्व शुष्क क्षेत्रम, स्व अपने शुष्क सूखे क्षेत्रम, खेत को। तो वह किसान अपने सूखे खेत को प्रतिदिनम, रोज कर्षन्नासीत। कर्षण अर्थात हल चला रहा था। अपने सूखे खेत में प्रतिदिन हल चला रहा था। है ना अद्भुत बात कि लोग उस गाँव को छोड़कर दूसरे जगह अपने जीवन निर्वाह के लिए चले गए थे। एक किसान उस गाँव में रुका और रोज अपने सूखे खेत में हल चलाता था। एकदा आकाशे एकः मेघः संचरन्नासीत। एकदा, एक बार, ये अव्यय पद है, एकदा एकदा एक बार। आकाशे, आकाश में आकाश में एकः एक, मेघः मेघ संचरन्नासीत। संचरण अर्थात घूम रहा था। आकाश में एक बादल घूम रहा था। सह कृषकम दृष्ट्वा, सह वह वह कौन? मेघ। कृषकम दृष्ट्वा, किसान को देखकर। क्या कर रहा था किसान? सूखे खेत में हल चला रहा था। उस हल चलाते हुए किसान को देखकर, दृष्ट्वा मतलब देखकर, दृश्य धातु में त्वा प्रत्यय है, दृष्ट्वा देखकर आश्चर्यचकितः सन, आश्चर्यचकित हुआ। भाई आश्चर्य की बात तो होगी ही कि आ, सबको पता है कि तीन साल तक वर्षा नहीं होगी और लोग गाँव छोड़कर चले गए। एक किसान गाँव में रुकता है और वो अपने सूखे खेत को प्रतिदिन हल चलाता है। तो इसको देख करके बादल आश्चर्यचकित होता है।
है ना? और आश्चर्यचकित होकर के तम अपृच्छत, उनको पूछता है, उस किसान को, तम, उसको, किसको? किसान को, अपृच्छत, पूछता है। कौन पूछता है? बादल पूछता है। किसको पूछता है? किसान को पूछता है। हे कृषक, अत्र वर्ष त्रिपर्यंतम वृष्टि न भविष्यति इति। कि हे कृषक, हे किसान, अत्र यहां, अत्र यहां वर्ष त्रिपर्यंतम, तीन साल तक, आगामी तीन साल तक वृष्टि ही वर्षा न भविष्यति, नहीं होगी। न मतलब नहीं, भविष्यति मतलब होगी। ये भविष्यति शब्द भू धातु का लृट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। इसका रूप चलता है भविष्यति, भविष्यतः, भविष्यन्ति, है ना? तो आगामी तीन वर्ष तक यहां वर्षा नहीं होगी इति, ऐसा। किम भवता न श्रुतम, क्या आपने नहीं सुना है कि यहां तीन साल तक वर्षा नहीं होगी? क्या ये बात आपने नहीं सुना है? तत्कारणेनैव, तत्कारणे, तत्कारणेन एव, तत्कारणेन उसी कारण से, तत्कारणेन उसी कारण से, एव ही सर्वे जनाः सभी लोग, गांव के सभी लोग, ग्रामम परित्यज्य, ग्रामम गांव को, परित्यज्य छोड़कर, परित्यज्य छोड़कर, ये परित्यज्य शब्द परि उपसर्ग पूर्वक त्यज धातु में ल्यप प्रत्यय है, परित्यज्य छोड़कर, यत्र कुत्रापि गताः, यहां वहां, यहां कहां कहीं चले गए हैं। अर्थात यहां तीन साल तक वर्षा नहीं होगी, इसलिए इस गांव के सभी लोग गांव को छोड़कर कहीं और अपने जीवन यापन के लिए चले गए हैं। तथापि भवान किमर्थमिदं शुष्कं क्षेत्रं वृथा कर्षति इति।
मेघ कह रहे हैं, फिर भी तथा अपि, फिर भी आप, भवान मतलब आप, फिर भी आप किमर्थम, किस लिए, इदम शुष्कम क्षेत्रम, इस सूखे खेत को वृथा, वृथा मतलब बेकार में, कर्षति, हल चला रहे हो, इति ऐसा। मेघ जो है वो बादल को बहुत स्पष्ट रूप से समझाते हैं कि हे किसान, आपको पता नहीं है कि इस गांव में तीन साल तक वर्षा नहीं होगी, और जब तीन साल तक वर्षा नहीं होगी, इस नाम से गांव के सब लोग गांव छोड़कर यहां वहां चले गए हैं अपने जीवन यापन करने के लिए। तो आप क्यों व्यर्थ में इस सूखे खेत को में, इस सूखे खेत में हल चला रहे हैं?